कुदरत का ऐसा करिश्मा जिसमें फल से ज़्यादा औषधीय गुण पत्तों के अंदर दिए गए हैं। स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, पपीता खाना हमारे सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि पपीते से भी ज़्यादा औषधीय गुण पपीते के पत्ते के अंदर होते हैं। जब किसी को डेंगू या मलेरिया की शिकायत होती है तो उसमें एलोपैथिक दवाई एक तरफ और अकेला पपीते का पत्ता एक तरफ। दोस्तों, बहुत ही जल्दी रिकवरी के लिए पपीते का पत्ता हमें ज़रूर इस्तेमाल करना चाहिए। अगर किसी को बुखार आ रहा है और रिपोर्ट में डेंगू या मलेरिया कंफर्म हो जाता है तो उस समय अगर प्लेटलेट कम हो रही हैं या फिर वाइट ब्लड सेल्स कम हो गए हैं तो पपीते का पत्ता बहुत ही जल्दी रिकवरी करने में मदद करता है। दोस्तों, इसकी खासियत ये भी होती है कि कुछ महिलाओं को मासिक धर्म के समय काफ़ी ज़्यादा पेन महसूस होता है और इसी पेन के चलते वे कई बार पेन किलर और एलोपैथिक दवाइयों का सहारा लेती हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। अगर एलोपैथिक दवाइयों का सहारा लेते हैं तो उस समय मासिक धर्म वहीं पर ही रुक जाता है और अगले महीने वह और ज़्यादा प्रॉब्लम करता है और ज़्यादा दिक्कत होनी शुरू हो जाती है और महीना खुलकर नहीं होता है। अगर उनको मासिक धर्म के समय पेन महसूस हो रहा है या फिर पेट में किसी भी तरह का दर्द है तो उसके लिए पपीते का पत्ता बहुत ही अच्छा रहेगा। अब इसके लिए इसका इस्तेमाल कैसे करना है वो हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों, डेंगू, मलेरिया और पीरियड के समय होने वाली प्रॉब्लम्स में सिर्फ एक ही तरीके से इसे यूज़ किया जाता है, वो हम आपको बताएंगे। सबसे पहले तो हमें एक बर्तन लेना है और उस बर्तन में हमें लगभग डेढ़ गिलास पानी डाल लेना है। दोस्तों, डेढ़ गिलास पानी मैं इसलिए बता रहा हूँ कि हमें इसे अच्छे से खौलान देना है, मतलब इसको अच्छे से गर्म करना है और खूब इसके अंदर उबाल देना है। और दोस्तों, इसके बाद बारी है इसके अंदर पपीते का पत्ता मिलाने की। दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताने जा रहा हूँ। जब हमें पपीते के पत्ते का इस्तेमाल करना है तो उस वक्त हमें इतना ही इस्तेमाल करना है जितना कि हम एक बार यूज़ कर सकें, और अगली बार हमें इसी पत्ते का इस्तेमाल करना है। दोस्तों, एक पत्ता दो बार यूज़ हो सकता है। अगर आप पपीते के पत्ते का अधिक इस्तेमाल करेंगे या फिर पेड़ से अधिक तोड़ लेंगे तो इसकी वजह से पेड़ सूख भी सकता है। और दोस्तों, ऐसा कोई नहीं चाहेगा कि इतनी ज़्यादा औषधीय गुण वाला पौधा ऐसे ही सूख जाए। तो जितना आपको इस्तेमाल करना है सिर्फ उतने ही पत्ते तोड़ें, अधिक पत्ते तोड़कर वेस्ट ना करें। वेस्ट करना एक अच्छी आदत नहीं होती है। दोस्तों, एक पत्ता दो बार इस्तेमाल किया जा सकता है। तो आपको इस पत्ते को आधा काट लेना है ताकि आपको आसानी हो मेजरमेंट के लिए। तो यहाँ पर मैंने इस पत्ते को आधा काट लिया है। अब दोस्तों बारी है इस पत्ते को यहाँ से काट कर अलग फेंक देंगे, ये किसी काम का नहीं है। अब दोस्तों इसमें इसको थोड़े-थोड़े टुकड़े करके कुछ इस तरह से हमें पानी में मिला देना है। ज़्यादा लंबे टुकड़े नहीं करने हैं दोस्तों, छोटे-छोटे ही टुकड़े करने हैं ताकि ये इसको उबाल देते वक्त अच्छे से मिक्स हो जाए। और दोस्तों इसको मिक्स करने के बाद अब बारी है इसको गर्म करने की। दोस्तों इसे इतना गर्म करना है कि इसके अंदर जो डेढ़ गिलास पानी हमने डाला था वो लगभग एक गिलास हो जाए और इसको अच्छे से उबालेंगे। उबालने के बाद इसको ठंडा करके तब इसका सेवन करना है, ये नहीं कि गरम-गरम। जब आप इसको ठंडा कर लेंगे तो इसके अंदर औषधीय गुणों की पूरी भरमार हो जाएगी। दोस्तों गरम-गरम नुकसान भी कर सकता है, या फिर अगर आप अधिक गरम इसको पिएंगे तो आपका मुंह भी जल सकता है। तो ऐसा कोई भी काम ना करें जिससे शरीर की हानि हो। दोस्तों आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट के रूप में ज़रूर बताइए, और अगर आप इसी तरह की वीडियो देखना पसंद करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ ही बेल नोटिफिकेशन को दबा देना ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद।